पलिया द्वारा होते हुए गौरी फंटा से नेपाल देश को जोडने वाली गौरी फंटा रोड सालों से जरजर पड़ी हुई है रोड का आलम यह है कि चार पईया वाहन तो दूर दो पईया वाहन भी 40 किलोमिटर का सफर एक घंटे में तै कर पाते हैं कई बार रोड में पड़े बड़े गड़ों के चलते चार पईया वाहन पलट गए जिससे वाहन में सवार लोग घायल हुए गौरी फंटा बॉर्डर नेपाल सीमा से जुड़ा होने के चलते देश विरोधी गती विदियो की भी आशंका बनी रहती है इसके अलावा तसकर इस बॉर्डर से रोजाना लाकों रुपय का माल भारत से नेपाल वा नेपाल से भारत ले जाया करते हैं सुरक्षा की दृष्टी को लेकर इस सीमा पर SSB, कस्टम सहित विबिन्नक हूफिया एजन्सियों वो विबाग के करमचारी तैना थे लेकिन उसके बावजूद भी किसी भी सरकार ने इस रोड के निर्मान को लेकर कोई ध्यान नहीं दिया गौरी फंटा मंडी के व्यापारियों का कहना है कि वो कई बार जीले के डियेम सहित अन्य उच्च अधिकारियों से वार्ता कर रोड निर्मान की मांग रख चुके है लेकिन उसके बावजूद भी किसी भी अधिकारी ने उनकी इन समस्या पर जरा भी ध्यान नहीं दिया वही रोड के जरजर होने के चलते भारत देश के अलावा नेपाली नागरीकों में भी जीले के अधिकारियों की लापरवा कार्य प्रणाली को लेकर रोश्व चर्चा का विशय बना है